Hello everyone, welcome to Sapskitchen. आज मैं आपको झटपट सा बनने वाला टेस्टी नाश्ता बताऊंगी, ब्रेकफास्ट, जो आप बनाओगे बची हुई Idli से। तो ये कैसे बनती है चलिए देखते हैं। मैंने यहाँ पैन चढ़ा दिया गैस पर और दो चम्मच cooking oil ले लिया है। जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो जाए, यहाँ मैं क्या-क्या डालूँगी आपको बताती हूँ। हाफ मैंने टोमेटो लिया है, करी पत्ता लिया है, एक Onion लिया है, ग्रीन चिली ली है एक, और गार्निशिंग के लिए मैंने धनिया पत्ती ली है। तो जैसे ही तेल गर्म हो जाए हम डालेंगे एक चम्मच mustard सीड और पिंच ऑफ hing. जैसे ही mustard सीड क्रैक हो जाए उस वक्त हम ऐड करेंगे Onion, green chilli और curry leaf. इसे हमें ज़्यादा पकाना नहीं है, हमें Onion को ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। सो इसीलिए आपका फ्लेम जो है वो मीडियम पर रहेगा। यहाँ मैं मीडियम पे ही बना रही हूँ। और यहाँ मैंने बची हुई Idli ली है, छः से सात Idli है, जिसे मैंने काट के छोटे-छोटे पीसेस कर लिए हैं और इसे अच्छे से थोड़ा भूनना है। इसके बाद हम ऐड करेंगे इसमें टोमेटो। टोमेटो को भी हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, हमें ज़्यादा गलाना नहीं है, ये खड़ा-खड़ा ही रहेगा। इसके बाद salt, salt आप अपने अकॉर्डिंगली ले सकते हैं। Salt और, अ, मिर्ची जो है आप अपने स्वाद के अनुसार ले लीजिए। इसके बाद हम यहाँ पर ऐड करेंगे हाफ red chili powder. मैंने हाफ इसलिए डाला क्योंकि ऑलरेडी मैंने एक ग्रीन चिली डाल चुकी हूँ पहले। इसके बाद हम Idli को ऐड कर लेंगे और उसे अच्छे से मिलाएंगे। इस वक्त गैस जो है फ्लेम मीडियम पर है। और इसके बाद मैं एक चम्मच black pepper powder ऐड कर रही हूँ और इसके बाद ऐड करूँगी मैं एक चम्मच sambar powder. जी हाँ, sambar powder इसमें डालने से जो टेस्ट बढ़ता है मज़ा ही कुछ और है। एक बार आप बना के ज़रूर देखिएगा ऐसे और फिर मुझे comment बॉक्स में comment ज़रूर कीजिए। इसके बाद मैंने एक चम्मच amchur powder डाल दिया है। अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी ताकि जो मसाले हैं सारे Idli में लग जाएं। बहुत अच्छे से मसाले लगने चाहिए Idli में। और उसके बाद मैं इसमें एक चम्मच tomato ketchup ऐड करूँगी। Tomato ketchup ऐड करने के बाद फिर से हमें चलाना है और इसके बाद फिर मैं ऐड करूँगी यहाँ पर एक चम्मच peanut curd chutney. इसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। ये अगर नहीं है आपके पास या आपने नहीं बनाया है तो आप धनिया की चटनी भी डाल सकते हैं और अगर वो भी नहीं है तो आप स्किप कर दीजिए। इसके बाद हम इसे अच्छे से चलाएंगे फिर और ये बनके रेडी हो गया। अब हम इसे सर्व करेंगे। अब मैं इस प्लेट में सारा निकाल लेती हूँ और इसके बाद मैं गार्निशिंग के लिए ऐड करूँगी coriander leaf. सो ये हमारा रेडी है झटपट सा बनने वाला Idli का nashta। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए जिससे कि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। देखिए कितना टेस्टी लग रहा है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Stay fit, stay healthy.